शाम जिनकी नए झगड़ों में फसादों में कटी, रात बस खुदकुशी करने के इरादों में कटी, ऐसे कमबख्तों को मरने से बचा लूं तो हंसूं।
भारत में रहना है तो भारत से प्यार करो, नहीं इस भारत से मुख मोड़ जाइए। जिस मुल्क के रिवाज रीति नीति हो पसंद, उस मुल्क से ही नेज नाता जोड़ जाइए।
एक राजा ने मांग भरी फिर मेरा मस्तक फोड़ दिया, एक राजा ने मांग भरी फिर मेरा मस्तक फोड़ दिया, पांच साल वाला गठबंधन दस महीने में तोड़ दिया।
सुलझा विवाद श्री राम जन्मभूमि वाला बन रहा मंदिर है जय सिया राम की। नाच नर नारी झूम धरती को चूम चूम, देवगण बोले जय जय अयोध्या धाम की।
तुमने गोकुल की गोपियों से अगर प्रेम का व्याकरण पढ़ा,
क्या बात है, क्या बात है, क्या कहने, क्या
फर्क नहीं होता है राजा और भिखारी में, दोनों की सांसें काटी हैं समय की तेज कटारी ने।
भारत के नौजवानों भारती पुकारती है, भेदभाव छोड़कर साथ साथ आइए। दांव पे लगी है फिर भारती की लाज, आज सिंहनाद कर सोए राष्ट्र को जगाइए।
दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रवीण शुक्ल आपको प्रणाम करता हूं। सतमोला कवियों की चौपाल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं।
भोली, मैं तेरे बच्चे का बाप बनने वाला हूँ, ये देख।
ओ फुद्दू, एक गैस से भरा गुब्बारा अपनी माँ को दिखाइयो।
life में कुछ बातों का पचना बहुत मुश्किल,
और जब हो साथ सतमोला और उसका चटपटा टेस्ट, तो हर चीज पचेगी आसानी।
Satmola celebrates the release of Fukrey 3 in theatres near you.
CM साहब, हमारे तीस विधायक अपोजिशन पार्टी में चले गए, अब आप सीएम नहीं रहे।
तो अब नया सीएम कौन बन रहा है? Tell me.
सतमोला खाओ, कुछ भी पचाओ।
नमस्कार, सतमोला कवियों की चौपाल में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। सतमोला कवियों की चौपाल में आज हमारा परम सौभाग्य है कि आज हमारे बीच में जो उपस्थित हैं, आज इस कार्यक्रम को जो भव्य गरिमा में एक आनंद हमें प्रदान किया करने वाले जो हमारे साथ उपस्थित हैं, उनका नाम होता है श्री डॉक्टर संदीप मारवा।
डॉक्टर संदीप मारवा AAFT के आप चांसलर हैं और ये जो एकेडमी है, इस एकेडमी से बहुत ही हजारों की तादाद में जो इसके स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ से निकल करके अपने परचम को फहरा रहे हैं। आप जो वर्तमान में जो नोएडा है, आज नोएडा जो आज अंतर्राष्ट्रीय फलक पर उपस्थित है, उसका जो कारण है और उसके जो एक पुरोधा है वो डॉक्टर संदीप मारवा ही हैं। डॉक्टर संदीप मारवा जो अपने जो संदीप मारवा जी मारवा स्टूडियो के आप चेयरपर्सन हैं और आपने लगभग सैंतीस सौ फिल्मों का निर्माण किया है, जिसमें से हजार से अधिक तो स्थापित फिल्म कलाकार बन चुके हैं, सिल्वर स्क्रीन के कलाकार बन चुके हैं। साथ ही जो सबसे बड़ी बात है, आप स्वयं लिट फेस्ट करते हैं और फिल्म फेस्टिवल आयोजन करते हैं और आपके फिल्म फेस्टिवल की ख्याति अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होती है और उसकी ख्याति निरंतर बढ़ रही है। और आज जो आप हमारे बीच में उपस्थित हैं, आप एक साहित्य के संवर्धन करने वाले नायक हैं। उस नाते आपको हमने अपने सतमोला कवियों की चौपाल में बुलाया, क्योंकि एक आ, फिल्म से जुड़ा हुआ व्यक्ति जो खुद अपने आप में एक यूनिवर्सिटी हो, वह साहित्य के प्रति कितना अनुरागी हो सकता है। इसलिए ये हमारा परम सौभाग्य है कि आज हमारे बीच में डॉक्टर संदीप मारवा जी उपस्थित है। एक बार पुनः हम उनका हम स्वागत करते हैं।
Thank you thank you very much.
हमारे बीच में उपस्थित हैं देश की सुप्रसिद्ध लब्ध प्रतिष्ठित उर्दू शायरा कवित्री अना दहलवी जी। हमारे बीच में उपस्थित हैं देश ही नहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति प्राप्त बहुत ही जो हास्य व्यंग्य के कवि हैं और प्रज्ञान पुरुष कहा जाता है, यानी कि आपने विज्ञान के ऊपर जितनी हास्य व्यंग्य की चुटीली रचनाएं दी हैं वो शायद किसी ने नहीं दी। और आप विज्ञान Kavi Sammelan में भी आप पाए जाते हैं, छाए जाते हैं। जोरदार तालियों के साथ पंडित सुरेश नीरव। हमारे बीच में उपस्थित हैं देश की लब्ध प्रतिष्ठित गीतकार और शायरा डॉक्टर पूनम माटिया।
अब मैं सीधे सीधे हम प्रारंभ करेंगे संदीप मारवा जी से। संदीप मारवा जी आज पहली बार आए हमारे इस Sadhna TV के परिसर में, सतमोला कवियों की चौपाल में। मैं बात कर रहा था संदीप जी की। संदीप जी हर क्षेत्र में जो भी क्षेत्र पकड़ा वो पुरोधा शब्द एक होता है कि उसको उस ढंग से अर्जुन की आंख की तरह उस पर केंद्रित होकर के कार्य किया। आज स्थिति यह है कि आज जो नोएडा है आज अंतर्राष्ट्रीय फलक पर छाया हुआ है। हर कोई नोएडा का निवासी बन करके अपने को गौरव प्राप्त करता है। जैसे पंडित सुरेश नीरव जी गाजियाबाद में 20-25 वर्ष तक रहे और वो उसको गांव की तरह ही देखते रहे, लेकिन जब वो नोएडा में आए, ग्रेटर नोएडा में आए, तो आज वो अपने आप को उसका ओरा अलग देख करके आज वो काफ़ी आनंद महसूस करते हैं। तो उसका कारण कहीं ना कहीं मूल में जाता है तो संदीप जी का जाता है कि यहाँ फिल्म सिटी स्थापित की। और कभी जब नोएडा लोग आते थे तो लोग बड़ा अचंभा महसूस करते थे क्या होगा, लेकिन आज जो दिल्ली एनसीआर में जो गुड़गांवा नोएडा का स्थान है वो हमें विदेश की एक परिकल्पना साकार करने वाला जैसा बनता है। आज जिसने फिल्म और साहित्य में इतना अनु आ, क्या नाम इतना उसमें अपना उसने अवदान दिया, मैं ऐसे शख्सियत से कुछ बातें मैं करूंगा, उनकी हम ब्लेसिंग मिलेंगे। सबसे पहले संदीप जी, मैं ये जानना चाहूँगा कि आपने ये जो फिल्म सिटी की स्थापना कब और कैसे की?
जी, दो लाइनों से शुरू करता हूँ कि रास्तों की दिलकशी अपनी जगह, चलने वालों की भी मर्जी चाहिए।
आहा, आहा,
यूं तो महफिल में हम पढ़ते रहे, सुनने वालों की भी मर्जी चाहिए।
आहा,
लाख आंसू इश्क भी रोए तो क्या, आसमानों की भी मर्जी चाहिए।
हाँ, आहा, वाह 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 वाह।
1986 दिसंबर का वक्त था जहां जब मेरे दिल में ये ख्याल आया कि यहाँ एक उत्तर भारत में फिल्म सिटी होनी चाहिए, क्योंकि मैं मुंबई से होके वापस आ चुका था और उन तमाम हालातों से गुज़र चुका था जो शायद मैं कभी गुज़रना नहीं चाहता था। तो एक एक ज़िद थी कि हाँ कुछ होना चाहिए। 1986 में मैंने ये एप्लीकेशन दी थी जिसे कोई लेके राज़ी नहीं था पहले, लेकिन ये मेरा सौभाग्य अच्छा था कि नोएडा चेयरमैन ने इस एप्लीकेशन को एक्सेप्ट किया, इसकी पूरी डिटेलिंग मैंने दी और उन्नीस सौ सतासी में पूरे एक साल के बाद दिसंबर उन्नीस सौ सतासी में ये प्रोजेक्ट पास हुआ फिल्म सिटी का।
हम्म हम्म
उन्नीस सौ अट्ठासी में अलॉटमेंट हुई। तीन साल का वक्त सरकार ने हमें दिया स्टूडियो बनाने का और प्रोडक्शन में आने का, और 10 मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे को हम लोगों ने उत्तर भारत का पहला फिल्म स्टूडियो मारवा स्टूडियो के नाम से शुरू कर दिया।
हम्म बहुत अच्छा।
एक लंबी दौड़ थी, एक साल की परसुएशन थी, बहुत सारे कागज़ जमा कराने थे, बहुत सारे यकीन दिलाने थे और माइंड सेट तैयार करना था जो यहाँ पर नहीं मौजूद था, क्योंकि फिल्म का एक भी परसेंट माहौल नहीं था।
हम्म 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 हम्म
तो मुझे लगा कि ये सारी तकलीफ़ें अगर मैं बर्दाश्त कर सकता हूँ तो फिल्म सिटी भी आ सकती है। और फिर उसके बाद नो लुकिंग बैक। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब पहला स्टूडियो आया, उसके बाद हम लोग पहले छः थे, फिर बारह थे और आज कुल मिलाकर सोलह स्टूडियो हैं। और नोएडा फिल्म सिटी जो है वो उत्तर भारत की नहीं, देश ही की नहीं, बल्कि दुनिया की इस वक्त सबसे तेज़ दौड़ती हुई फिल्म सिटी बन चुकी है।
बिल्कुल। एक संदीप जी, मैं आपसे और प्रश्न चा, करना चाहता हूँ कि जैसा कि हमें जानकारी है कि ये एक नंबर कम नहीं होता, तीन हज़ार से अधिक फिल्मों का निर्माण करना और लगभग इतने ही आ, फिल्म कलाकारों को तैयार करना, ये अपने आप में कीर्तिमान है। एक होता है कि जैसे मैं कवि हूँ, मैं कविता पाठ करके चला गया, ख़त्म। लेकिन एक होता है पालक बनना, जो नए बच्चे होते हैं वो बालक, और पालक का रिश्ता आपने कैसे निभाया?
देखिए, सबसे पहले तो क्योंकि मुझे स्टूडियो स्टैब्लिश करना था तो हम लोगों ने जान लड़ा दी। दो साल हम लोगों ने सर उठा के नहीं देखा। और मैं कट शॉर्ट करूं तो आज तीस सालों में हम लोग ने मारवा स्टूडियो से तकरीबन साढ़े चार हज़ार टेलीविज़न प्रोग्राम, पचास से भी ज़्यादा चैनल के लिए, करीब एक सौ पच्चीस फीचर फिल्मों के साथ हम लोग जुड़े, पाँच हज़ार ट्रेनिंग फिल्मों का निर्माण हुआ और तीन हज़ार तीन सौ शॉर्ट फिल्में बनाकर हमने अंतर्राष्ट्रीय रिकॉर्ड कायम किया।
हम्म ओहो।
और अ, हकीकत तो ये कि बहुत पेशेंस चाहिए और फिल्म बन, बनाते वक्त सिर्फ पैसा ही नहीं बल्कि इसके साथ जो फिल्म बनाने की कला है वो आना बहुत ज़रूरी था।
हम्म हम्म हम्म
और शायद यही वजह थी कि हम लोगों ने उन्नीस सौ तिरानवे में ये तय कर लिया कि हम लोग एक इंस्टीट्यूशन खोलेंगे तभी फिल्म सिटी आगे बढ़ेगी, वरना भवन तो तैयार होते चले जा रहे थे लेकिन काम करने वाले लोग बहुत कम थे यहाँ पर।
हम्म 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 हम्म
तो उन्नीस सौ तिरानवे में हम लोगों ने Asian Academy of Film and Television के नाम से पहला इंस्टीट्यूशन तैयार किया।
हम्म
चालीस स्टूडेंट, चार कोर्सेज।
हम्म हम्म
वो और बात है कि आज आठ हज़ार स्टूडेंट और अस्सी कोर्सेज हैं और तकरीबन तीस हज़ार बच्चा यहाँ से एक सौ पैंतालीस मुल्कों से जो हमारे पास पढ़ने के लिए आया वो आज कामयाब है और आज
हम्म हम्म
वाह वाह,
फिल्म, टेलीविज़न और मीडिया इंडस्ट्री के अंदर बेहतरीन और खूबसूरत काम कर रहा है।
हाँ
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
और परसुएशन कंटिन्यूस, देखिए ये पैशन तो होना बहुत ज़रूरी था।
हम्म हम्म
एक स्टूडियो चलाने का पैशन, एक एक अच्छा इंस्टीट्यूशन चलाने का पैशन जो है वो अगर नहीं होगा तो आप एक कामयाब संस्थान भी नहीं चला सकते।
हम्म
आज ये कहते हुए हर्ष होता है कि ए एफ टी जो है वो दुनिया के दस सबसे बड़े फिल्म स्कूलों में इसका नाम आता है और तकरीबन 27 मुल्कों में ए ए एफ टी जो है वो केस स्टडी है, यू सी एल ए में केस स्टडी है।
हम्म हम्म
जो हमारी आज नई एजुकेशन पॉलिसी बनी है चौंतीस साल के बाद, उसमें भी ए एफ टी एक केस स्टडी है।
हम्म हम्म
तो एक नए संस्थान, एक बुटीक संस्थान से लेकर और उसे एक दर्जा देना यूनिवर्सिटी का, ये अपने आप में एक बड़ी लंबी दौड़ थी।
हम्म
और मैं अकेला नहीं था, लेकिन मेरे साथ बहुत सारे संगी साथी थे, पढ़े लिखे, इंटेलिजेंट, एक्सपीरियंस इंडस्ट्री के लोग जुड़े और लोगों ने अपने बेहतरीन और मजबूत एक्सपीरियंस को बच्चों के साथ बांटा।
हम्म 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 आपका मुझे और जानकारी मिली कि आपका लिटरेचर के प्रति, साहित्य के प्रति बहुत ही समर्पण है। आप लिट फेस्ट करते आ रहे हैं और मैं ये जानना चाहूँगा कि आप जो लिट फेस्ट किया और आपकी मुझे पूनम डॉक्टर पूनम माटे जी ने बताया आपकी अभी एक पुस्तक भी आई है और उस पुस्तक के बारे में बात करेंगे और साथ ही लिट फेस्ट की ये आपको परिकल्पना कैसे सूझी, क्योंकि मुझे जहाँ तक ध्यान है तो लिट लिट फेस्ट मैंने दो जगह सुनी, एक तो जयपुर या फिर आपका, और आज तो लिट फेस्ट की बाढ़ आ गई है, आप साहित्य इंडिया टुडे वाले भी करते हैं, लेकिन प्रारंभ अगर मैं देखता हूँ तो जयपुर जयपुर लिट फेस्ट एक आपका, तो ऐसा इसके बारे में आपको कैसे सूझा?
देखिए, फिल्मों को और लिटरेचर को आप अलग नहीं कर सकते, क्योंकि जितनी जो फिल्में हैं वो कहानियों पे ही तो आधारित हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो वो वहाँ से कहानी शुरू होती है। और जबकि हम लोग अभी तीस साल से पढ़ा रहे हैं, लेकिन पिछले सोलह साल से हम फिल्म फेस्टिवल कर रहे हैं।
हम्म हम्म
और जब फिल्म फेस्टिवल कर रहे थे तो वहीं से उसमें एक सेगमेंट हुआ करता था लिटरेचर एंड सिनेमा।
हम्म
उस सेगमेंट को मैंने कहा कि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, तो इस सेगमेंट को हम यहाँ तो करेंगे ही, लेकिन यहाँ से एक फेस्टिवल तैयार हुआ।
हम्म
दिमाग में हमारे ये सुझाव आया और हम लोगों ने इसको लिटरेचर फेस्टिवल का रूप दिया। आज कहते हुए मुझे बड़ी खुशी है कि 10 साल से हम लोग लिटरेचर फेस्टिवल अब कर रहे हैं और जो देश ही नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ऊपर कामयाब हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
पिछले लिटरेचर फेस्टिवल में तकरीबन एक सौ पैंसठ राइटर्स और कवियों ने भाग लिया। तीन दिन का ये फेस्टिवल होता है, तकरीबन बावन इवेंट होते हैं तीन दिन के अंदर और करीब बीस हज़ार लोगों की हमें फुटफॉल मिली तीन दिन के अंदर और करीब सत्तर देशों ने भाग लिया।
हम्म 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 हम्म
तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी तो स्कोप और है।
हम्म हम्म
मैं नहीं कहता कि हम लोग किसी एक बहुत ऊंचे मकाम पर पहुंच गए, लेकिन ये ज़रूर तसल्ली है कि उत्तर भारत का ये अब दूसरा सबसे बड़ा फेस्टिवल है जयपुर के बाद, और मुझे लगता है आने वाले दिनों में ये जयपुर से भी आगे निकल जाएगा।
हम्म हम्म। मुझे आपकी पुस्तक के बारे में जानना चाहता था।
हकीकत तो ये है कि मेरे पे तकरीबन पांच पुस्तकें लिखी जा चुकी हैं, तो मुझे वहीं से प्रभावित हुआ मैं, मैंने कहा मुझे भी कुछ लिखना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
तो मैंने अभी जो पहली पुस्तक तैयार की है वो आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी पे तैयार की है, और ये पुस्तक के अंदर है एट इयर्स ऑफ मोदी सरकार, जो आठ साल के अंदर हम लोगों ने इस देश में काम किया है, जो सारी दुनिया जिसकी तारीफ़ कर रही है, उस सारे काम को मैंने इन पेजों में कंडेंस करके लिखा है।
हम्म हम्म
और इसका जो विमोचन हुआ था, ये पहली किताब है जो 21 सालों में, तो मोदी जी पे तो बहुत सारी किताबें लिखी जा चुकी हैं, लेकिन ये पहली किताब है जो ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर हाउस ऑफ लॉर्ड में रिलीज रिलीज होती है।
हम्म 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 अरे वाह। हाँ,
और एक सिंगल किताब ने ब्रिटिश ब्रिटिशर पार्लियामेंटेरियंस की, उनके जो पार्लियामेंटेरियन हैं, उनके पूरे माइंडसेट को चेंज कर दिया।
हम्म हम्म
और वहाँ पर जब लोगों ने इस किताब को देखा और जब उन्होंने ये काम देखा कि इन आठ सालों में इतना काम हिंदुस्तान में हुआ है, तो उन लोगों का जो टोटल देश के प्रति परसेप्शन थी वो बदल गई, वो सोच बदल गई कि वो, क्योंकि वो उनको लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन मिलती है और गलत खबरें खबरें छपती हैं।
हम्म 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 हम्म
तो ये किताब जो है उन पे हावी हो गई और इसने उन लोगों की सोच बदली।
हम्म
इसकी मुझे सबसे ज़्यादा खुशी है।
आ, संदीप जी, एक चीज़ और कि आप क्योंकि आ, आप भी साहित्य के कार्यक्रम में आए हैं, कविता के कार्यक्रम में आए हैं, सतमोला कवियों की चौपाल के बारे में हम आपकी हृदय से शुभकामना चाहते हैं, कृपया दो शब्द इस पर भी बोलें।
मैं सतमोला कवियों की चौपाल पहले इस पूरे कार्यक्रम को तहे दिल से बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। Sadhna TV को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ कि आप लोगों ने एक कमाल करके दिखाया है। पंद्रह साल से ये कार्यक्रम चल रहा है, बीस वर्ष बीस वर्षों से ये कार्यक्रम चल रहा है।
बीस बीस वर्ष बीस वर्ष।
आठ सौ से भी ज़्यादा एपिसोड आप लोग इसके तैयार कर चुके हैं। पंद्रह हज़ार से भी ज़्यादा कवियों को इस मंच पर आपने निमंत्रित किया है। और मैं समझता हूं कि इसमें से तकरीबन हज़ार तो ऐसे कवि हैं जिन्होंने देश भर और दुनिया भर में अपना झंडा गाड़ दिया है, और शायद उनकी शुरुआत इसी मंच से हुई थी।
हम्म हम्म।
तो ये अपने आप में एक बड़ा भव्य कार्यक्रम है जो आप साहित्य के प्रति कर रहे हैं। मैं इसके लिए सभी लोगों को तहे दिल से बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। मैं समझता हूँ कि ये कार्यक्रम लगातार चलना चाहिए और मैं आज अपने आप को सौभाग्यशाली समझ रहा हूँ कि मैं भी आज इस कार्यक्रम में जुड़ गया हूँ।
ये तो हमारा भी, ये हमारा सौभाग्य है। मुझे बड़ा, मुझे संदीप जी, मुझे ये हम सबका परम सौभाग्य है कि एक हमारे कार्यक्रम की प्रतिबद्धता होती है।
कि हम जब साहित्य के, कविता के क्षेत्र में हम किसी विशिष्ट अतिथि को बुलाते हैं, उसका विगत साहित्यिक होता है, चाहे वो कोई राजनेता हो, पूर्व केंद्रीय मंत्री हो, केंद्रीय मंत्री हो, वो कहीं ना कहीं उनका साहित्य से होता है, वो इस शो पर आकर के अपना आशीर्वाद देते हैं। और ये आप उस कसौटी खुद हमारे लिए कसौटी बने हैं कि जैसे आपने कहा फिल्म और साहित्य का एक अंतर संबंध है। एक फिल्म फेस्टिवल से जुड़ी हुई एक मुझे प्रसंग याद आ गया कि फिल्म फेस्टिवल में जब सिलेक्शन कमेटी होती है, उसमें एक फिल्म रिजेक्ट कर दी गई, वो टेक्निकल बेस पे की गई कि भाई इसका कैमरा वर्क ठीक नहीं है, इसमें डायरेक्शन ठीक नहीं है, एडिटिंग ठीक नहीं है। तो मेरा ये उसमें मत था कि भाई इसकी जो स्टोरी लाइन है ना, बड़ी ज़बरदस्त है। तो उन्होंने कहा अभी अगर आप प्रवीण जी आप स्टोरी लाइन देख रहे हो तो आप तो फिर आपको एक साहित्य के किसी कमेटी में होना चाहिए, आप इसमें क्यों क्या, क्या काम कर रहे हैं? मैंने भाई नहीं, आप प्रेमचंद को, अमृता प्रीतम को, इनको कैसे इग्नोर कर दोगे?
बिल्कुल।
चित्रलेखा फिल्म का जो थी स्टोरी लाइन पे तो थी। ऐसे कई फिल्में जो हैं, फिल्में आई वो शतरंज के खिलाड़ी <clears throat> है, इतनी जो फिल्में आई वो सब क्या नाम, सारी हर फिल्म का जो कथानक होता है अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण होता है। तो वही संदीप जी ने उस बात की पुष्टि करी। मैं बड़ा अहोभाग्य अनुभव कर रहा हूँ कि आज हमारे बीच में संदीप मारवा जी रहे। मैं उनका हार्दिक धन्यवाद करता हूँ और आशा करता हूँ कि वह भविष्य में भी हमारे सतमोला कवियों की चौपाल के लिए अपना आशीर्वाद बनाए रखेंगे। बहुत बहुत आभार Sandeep ji.
Thank you very much. दो लाइनों के साथ मैं खत्म करना चाहता हूं कि हम तेरे हो चुके हैं जब चाहे आजमा ले, नजरें तो मिल चुकी हैं अब दिल से दिल मिला ले, ऐ शम्मा तेरी खातिर परवाना बन गया हूँ, जरा देख ले आकर दीवाना बन गया हूँ, सजदे में गिर गया हूँ अब तो जरा उठा ले, हम तेरे हो चुके हैं जब चाहे आजमा ले।
बिल्कुल बिल्कुल आहा हम्म वाह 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 वाह। सतमोला कवियों की चौपाल में हम जिनको कविता पाठ कराने जा रहे हैं, और वो एक उर्दू अदब की बहुत ही शानदार एक कवित्री हैं, अगर मैं कहूँ विश्वविख्यात हैं। और सबसे बड़ी बात है कि कवि और साहित्यकार होना बड़ी बात नहीं है, उसका मर्म और धर्म समझना बहुत बड़ी बात होती है व्यवहार में। उसको सिद्ध कर रही है हमारे बीच में उपस्थित उर्दू की शायरा अना दहलवी, जिनको मैं बड़े स्नेह से, प्रेम से अना दीदी बोलता हूँ। और अना दीदी के लिए बहुत बार भी मैं अपने टीवी शो पे बोल चुका हूँ, उनके लिए जिस मिजाज की वो शायरा है, दो पंक्ति कहना चाहूँगा। कहूँ क्या किस तरह से जिंदगी को जी लिया मैंने, कहूँ क्या किस तरह से जिंदगी को जी लिया मैंने, चुभन सुई घुटन धागा लबों को सी लिया मैंने, लबों को सी लिया मैंने। आनंद। एक बार तो
सबसे पहले बड़े आदर और सम्मान के साथ माँ शारदे को प्रणाम करती हूँ। इस प्यारी खूबसूरत सी महफिल में बैठे हुए सभी को नमन करती हूँ, प्रणाम करती हूँ और मेरे सुनने वाले श्रोताओं का बहुत बहुत प्यार इसलिए चाहती हूँ कि उन्होंने मुझे बहुत मन दिया है और Sadhna Channel ने भी और सतमोला की चौपाल ने बहुत प्यार दिया।
स्वागत
प्रवीण भैया की बहुत आभारी हूँ। यहाँ नीरव जी बैठे हैं, मेरी दोनों बहनें बैठी हैं, उनका मन चाहती हूँ, सुनिएगा। एक गीत रखती हूँ देशभक्ति का।
स्वागत।
आ, लोग गीत कहते हैं, मैंने भी कोशिश की है कई बार कई गीत कहे हैं, ये एक उनमें से एक गीत है, सुनाती हूँ, सुनिएगा।
हम्म
शान है मेरी, जान है मेरी, ये ही मेरी पहचान।
आ हा हा
शान है मेरी, जान है मेरी, ये ही मेरी पहचान। मेरा भारत, मेरा इंडिया, मेरा हिंदुस्तान।
तान
शान है मेरी, जान है मेरी, ये ही मेरी पहचान। मेरा भारत, मेरा इंडिया, मेरा हिंदुस्तान, ये है मेरा हिंदुस्तान। बंद पड़ती हूँ, सुनेगा।
हाँ स्वागत।
दूध की गंगा, शहद की जमुना, जीवन के दो धारे, जीवन के दो धारे।
आ हा हा
दूध की गंगा, शहद की जमुना, जीवन के दो धारे, जीवन के दो धारे। ताज अजंता और इलोरा, कितने धाम हमारे, कितने धाम हमारे।
आ हा बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे।
हरे हरे मैदान हमारे, भरे भरे खलिहान।
आ हा हा आ हा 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 तो मेरा इंडिया मेरा हिंदुस्तान
मेरा भारत, मेरा इंडिया, मेरा हिंदुस्तान। शान है मेरी, जान है मेरी, ये ही मेरी पहचान।
जान है मेरी।
मेरा भारत, मेरा इंडिया, मेरा हिंदुस्तान, ये है मेरा हिंदुस्तान।
बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे।
और ये बंद खास तौर पे मेरे जितने भी साथी सुनने वाले और जो मेरे सब बड़े लोग बैठे हैं, प्रवीण भैया, आप जी, नीरव जी, आपको समर्पित करते हुए अपने सभी श्रोताओं को समर्पित करती हूँ।
हम्म हम्म
अगर कुछ अच्छा लिख लिया हो तो मन देता, मुझे महसूस करा देना।
हम्म
ये गीत मेरा जब कभी कोई चैनल नहीं होता था तो दूरदर्शन ने इसको फिल्माया भी है और ईटीवी ने, सुनिएगा।
अरे वाह अरे
हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबको जान से प्यारा, सबको जान से प्यारा।
आहा
हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबको जान से प्यारा, सबको जान से प्यारा। मेरी मस्जिद मेरा गिरजा यही मेरा गुरुद्वारा, यही मेरा गुरुद्वारा। कंकर कंकर मेरे वतन का है मेरा भगवान, मेरा भारत मेरा इंडिया मेरा हिंदुस्तान।
आहा
शान है मेरी जान है मेरी ये ही मेरी पहचान, मेरा भारत मेरा इंडिया मेरा हिंदुस्तान। जो लोग सुन रहे होंगे उनका भी मन इसलिए चाहिए कि वो वहीं बैठ के तालियां बजाएं।
स्वागत
अगर देश से मोहब्बत है, मेरा ये बंद आखिरी फिर रखती हूँ और सबसे इजाज़त चाहती हूँ, सुनिएगा।
स्वागत।
जन्नत से भी सुंदर अपने है कश्मीर की वादी, है कश्मीर की वादी।
आहा
जन्नत से भी सुंदर अपने है कश्मीर की वादी, है कश्मीर की वादी। चांदी की डोली में जैसे किरणों की शहजादी, किरणों की शहजादी। गगन चूमता हुआ हिमालय देश का है सम्मान, मेरा भारत मेरा इंडिया मेरा हिंदुस्तान।
आहा बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत बहुत अच्छे बहुत
शान है मेरी जान है मेरी ये ही मेरी पहचान, मेरा भारत मेरा इंडिया मेरा हिंदुस्तान, ये है मेरा हिंदुस्तान।
बहुत अच्छे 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 बहुत अच्छे। सतमोला कवियों की चौपाल में अब मैं जिनको प्रस्तुत करने जा रहा हूँ वे हैं देश के लब्ध प्रतिष्ठित प्रज्ञान पुरुष पंडित सुरेश नीरव जी। पंडित सुरेश नीरव जी संस्कृति समन्वय समिति के नाम से पटल भी चलाते हैं और देश के लब्ध प्रतिष्ठित कवियों के साथ नवरचनाकारों को भी प्लेटफॉर्म देते हैं और सतमोला कवियों की चौपाल समविचारित संस्थाओं के साथ परस्पर एक सूझबूझ का हम नाता समझौता रखते हैं। हम चाहते हैं कि जिस प्रकार से पंडित जी कार्य कर रहे हैं वो आगे बढ़ता रहे। और पंडित जी की एक जो विशेषता है वो विशेषता है कि हास्य को गेयता की दृष्टि से प्रस्तुत करते हैं। हास्य और गेयता का सम्मिश्रण करके जो वो खोमचा जमाते हैं वो अपने आप में भी अद्वितीय है। और पंडित जी श्रृंगार, और वो भी जब अना दहलवी साथ बैठी हो तो श्रृंगार इनके मुंह से निकलना शुरू हो जाता है। वैसे तो मूलतः वो हास्य के कवि हैं। <laughs> तो मैं पंडित जी के लिए दो पंक्तियां निवेदित करना चाहूँगा। वो पंक्तियां डॉक्टर कुंवर बेचैन श्रद्धेय मेरे काव्य गुरु डॉक्टर कुंवर बेचैन जी की हैं और उसी मूड पे वो आज पढ़ना चाहते हैं। वो डॉक्टर कुंवर बेचैन जी कहते हैं, नदी बोली समंदर से मैं तेरे पास आई हूँ, मुझे भी गा मेरे शायर, मैं तेरी ही रुबाई हूँ, मैं तेरी ही रुबाई हूँ।
समंदर से मैं तेरे पास आई हूँ, मैं तेरी ही रुबाई।
पढ़ाई।
नमस्कार, सत श्री अकाल, जय हिंद, वंदे मातरम, आदाब। मैं पंडित सुरेश नीरव आज इस सतमोला कवियों की चौपाल में अपनी कुछ रचनाएं लेकर आया हूं। मुझे यकीन है आपको बहुत अच्छी लगेगी।
स्वागत स्वागत।
देखिएगा, मैं रचना पढ़ रहा हूं कि आयोडीन मिलाया उसने जलवों के नमकीन में।
आहा हा,
साइंटिफिक हास्य व्यंग कि आयोडीन मिलाया उसने जलवों के नमकीन में, जैसे यौवन पैक किया हो हुस्न की पॉलीथीन में।
हम्म, बहुत अच्छे, बहुत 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 बहुत,
आयोडीन मिलाया उसने जलवों के नमकीन में, जैसे यौवन पैक किया हो हुस्न की पॉलीथीन में।
ठीक है ना।
वाह वाह वाह।
जोर जोर से आए झटके, जोर जोर से आए झटके, विस्फोटक माहौल हुआ।
आहा आहा,
जोर जोर से आए झटके, विस्फोटक माहौल हुआ। इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन मिले हैं, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन मिले हैं कॉलेज की कैंटीन में।
अब बहुत अच्छे। ये है प्रज्ञान, ये है प्रज्ञान पुरुष। <laughs> बहुत अच्छे, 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 बहुत अच्छे,
क्या बात है।
जोर जोर से आए झटके, जोर जोर से आए झटके, विस्फोटक माहौल हुआ।
बहुत अच्छे। ये है अभिव्यक्ति है।
इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन मिले हैं कॉलेज की कैंटीन
आहा, हाँ हाँ हाँ, तीन
वाह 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 वाह
में।
में,
वाह वाह।
अणुधर्मी ये हुस्न तुम्हारा,
आहा,
अच्छा।
अणुधर्मी ये हुस्न तुम्हारा, भेजा मेरा फिर आ गया।
आहा हा,
अणुधर्मी ये हुस्न तुम्हारा भेजा मेरा फिर आ गया, लगे बेचने हम तो कुल्फी यारो सियाचिन में।
ये अभिव्यक्ति जिसको श्रृंगार की जो हास्य में कह सकते हैं। आय हाय हाय, बहुत अच्छे सियाचिन, बहुत बहुत अच्छे।
अणुधर्मी ये हुस्न तुम्हारा भेजा मेरा फिर आ गया, रहे बेचने हम तो कुल्फी यारो सियाचिन में।
मैं सियाचिन में बहुत बहुत अच्छे।
और देखिएगा क्या मैंने सिमली दी है कि अस्पताल सा बदन तुम्हारा, कोरोना से गुजरे हैं तो बात तो आएगी कि अस्पताल सा बदन तुम्हारा, सांस वेंटिलेटर सी, हॉस्पिटल सा बदन तुम्हारा, सांस वेंटिलेटर सी, मैं मरीज मच्छर बेचारा दुबका हूँ दूरबीन में।
हम्म हम्म हाँ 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 हाँ, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत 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 अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
मैं मरीज मच्छर बेचारा दुबका हूँ दूरबीन में। और डार्विन की पढ़ी थी थ्योरी यारो हमने बचपन में, डार्विन की पढ़ी थी थ्योरी यारो हमने बचपन में, एक बंदरिया नाच रही है मेकअप करके सीन में, एक बंदरिया नाच रही है मेकअप करके सीन में।
हम्म आय हाय हाय, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
और इसका मक्ता देखिएगा कि रहे तीन ना तेरे में अब नीरव जी आराम करो, रहे तीन ना तेरे में अब नीरव जी आराम करो, गधे मंच पर दौड़ रहे हैं अब घोड़ों की जीन में।
हम्म आहा हम्म <laughs> बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत बहुत अच्छे, बहुत बहुत बहुत
रहे तीन ना तेरे में अब नीरव जी आराम करो, गधे मंच पर दौड़ रहे हैं अब घोड़ों की जीन में। आयोडीन मिलाया उसने जलवों के नमकीन में, जैसे यौवन फेंक दिया हो
बहुत अच्छे, बहुत बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत
की पॉलीथीन में।
पंडित जी वाह वाह वाह। पंडित जी की इन पंक्तियों पे मुझे ध्यान आ रहा है, बहुत अच्छा। एक मैंने कई स्लोगन देखा था कि गधे खा रहे घोड़ों को नहीं मिल रही घास, गधे खा रहे च्यवनप्राश। तो बहुत अच्छी पंक्तियां थी, आपका हार्दिक आभार। तो अब ऐसे में जब देश की बात करते, चुनावों के परिणाम आ चुके हैं और अभी भी मैं देख रहा हूँ टीवी चैनल्स पे मुर्गे मुर्गियां लड़ रहे हैं, कोई बधाई किसी को दे रहा है, कोई बधाई छीन रहा है। ऐसे में सबरस मुसरानी याद आते हैं कि हाई कमान ने, राजेंद्र राजा जी की पंक्तियां याद आ रही हैं सबरस मुसरानी के लिए, हाई कमान ने भैया जी को पार्टी से निकाल दिया, यानी कि हीरे को कांच समझ नाली में डाल दिया। मेरी धर्म पत्नी बड़े दुखी स्वर में बोली, देखो जी पहले नेताजी कोठी बंगला कार से देश चलाते थे और आज पान की दुकान लगा रहे हैं। मैंने कहा अरे बेवकूफ, ये पहले भी चूना लगाते थे और आज भी चूना लगा रहे हैं। आइए सबरस मुसरानी जी।
एक दिन पत्नी मुझसे बोली कि कभी माथा फोड़ते हो, कभी दोनों हाथ जोड़ते हो, और जब भी खाना खाने बैठते हो पता नहीं क्यों नाक और मुंह सिकोड़ते हो। जब भी खाना खाने बैठते हो पता नहीं क्यों नाक और मुंह सिकोड़ते हो। मैंने कहा देवी, मेरी माँ इतनी अच्छी रोटियां बनाती थी, मेरी माँ इतनी अच्छी रोटियां बनाती थी कि जब भी मैं खाना खाने डट जाता था तो रोटियां खाते खाते मेरा पेट फट जाता था। जब भी मैं खाना खाने डट जाता था तो रोटियां खाते खाते मेरा पेट फट जाता था। मैं तुझे मान जाऊं यदि तू मेरी मां जैसी रोटियां बनाकर दिखा दे। मैं तुझे मान जाऊं यदि तू मेरी मां जैसी रोटियां बना के दिखा दे। पत्नी बोली हाँ हाँ बना दूंगी बना दूंगी, तू भी पहले अपने बाप की तरह आटा गूंथ के दिखा दे, अपने बाप की तरह आटा गूंथ के दिखा दे।
तो ऐसे ही संस्कारों से जुड़ी हुई एक कविता को लेकर के हमारे बीच में मैं बुलाना चाहता हूँ देश के एक बहुत ही बड़े वरिष्ठ कवित्री, जिन्होंने देश के ही नहीं देश के बाहर भी अपने नाम की एक अलग पहचान बनाई हुई है। मैं बुलाना चाहता हूँ हमारे बीच में दिल्ली से पधारी हुई आदरणीय पूनम माटिया जी को आप सबकी जोरदार तालियों के साथ में।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रशांत, बहुत सुंदर शब्दों से आपने मुझे बुलाया और इतनी अच्छी अ, सतमोला की जो कहते हैं महफिल सजी हुई है, एक से बढ़कर एक कविताएं पढ़ी जा रही हैं, तो मैंने सोचा मैं भी अपनी हाज़िरी लगा दूं।
हम्म, जी।
तो सबसे पहले तो मैं एक अपनी अ, पहचान का शेर कहना चाहती हूँ, जो एक तरह से गुटका भी है, मतलब जिसे कहते हैं ना एक साथ ले जाने का, कि
हम्म,
जख्म जब दिल का छुपाना आ गया, जख्म जब दिल का छुपाना आ गया, बेसबब भी मुस्कुराना आ गया।
हम्म हाँ, क्या बात है।
जख्म जब दिल का छुपाना आ गया, बेसबब भी मुस्कुराना आ गया। और बात जब मुस्कुराने की होती है तो ये भी कहती हूँ कि ज़िंदगी को आजमाना जानती हूँ, ज़िंदगी को आजमाना जानती हूँ, मैं गमों में मुस्कुराना जानती हूँ।
हम्म क्या बात है, बहुत सुंदर।
और ये शेर दूर तक पहुँचे कि तुम लगाओ आग लेकिन, तुम लगाओ आग लेकिन मैं भी अपना घर बचाना जानती हूँ।
हम्म हम्म
शुक्रिया। और देखें कि एक मुक्तक में कुछ कहना चाहती हूँ कि ये माना दूर है मंजिल, ये माना दूर है मंजिल मगर मुझको तो पाना है, ये माना दूर है मंजिल मगर मुझको तो पाना है, नदी सी बह रही हूँ मैं कि सागर तक तो जाना है।
हम्म हम्म क्या बात है।
और बड़े छोटे बहुत से मोड़ आकर रोकते हैं पर गुजर कर मुश्किलों से एक नया रास्ता बनाना।
हम्म हम्म ए हे हे हे, क्या बात है।
और समय कम है तो एक गज़ल से जोड़ती हूँ आपको।
हम्म स्वागत है।
और लिव इन रिलेशनशिप पे ये गज़ल है और मेरी बेटियों को, मेरी बहनों को, मेरे साथियों को ये एक तरह से जिसे कहते हैं ना सावधानी बरतने के लिए गज़ल मैंने कही।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
जब फ्रिज में पैंतीस टुकड़े मिलते हैं तब ये गज़ल होती है।
हम्म हम्म स्वागत।
मतला हाजिर कर रही हूँ, देखिएगा कि बेशकीमत था खजाना, बेशकीमत था खजाना पास रखवाया ही क्यों, बेशकीमत था खजाना पास रखवाया ही क्यों, अपने दुश्मन को खुशी का राज बतलाया ही क्यों,
हम्म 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 बतलाया ही क्यों, वाह।
बेशकीमत था खजाना पास रखवाया ही क्यों, अपने दुश्मन को खुशी का राज बतलाया ही क्यों। और शेर देखें कि बस बस ज़रा सी बात पर टूटी है जिसकी रागिनी, बस ज़रा सी बात पर टूटी है जिसकी रागिनी, वो तराना प्यार का, वो तराना साथ मेरे प्यार का गाया ही क्यों, वो तराना प्यार का साथ मेरे गाया ही क्यों।
हम्म बहुत सुंदर।
और शेर देखें कि ज़ालिमाना आंखें उठ की आंखें उठती देखकर हैं सोचते हैं, बच्चियां फटाफट पहुंच जाती हैं रहने के लिए, माँ बापों से दूर हो जाती हैं, तब कहती हूँ उसके बाद क्या होता है।
हम्म हम्म हम्म
ज़ालिमाना आंखें उठती देखकर, एक त्रेता में हुआ था जो सीता ने अग्नि रेखा लांगी थी, लक्ष्मण रेखा लांगी थी, तब कहती हूँ कि ज़ालिमाना आंखें उठती देखकर है सोचते, लाज का पर्दा नज़र से हमने सरकाया ही क्यों।
हम्म आय हाय, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
ज़ालिमाना आंखें उठती देखकर है सोचते, लाज का पर्दा नज़र से हमने सरकाया ही क्यों। और शेर देखें कि खोखले थे जिसके, आखिरी शेर पढ़ रही हूँ इस गज़ल का, खोखले थे जिसके वादे, खोखले थे जिसके वादे, जिसने पल पल छल किया, खोखले थे जिसके वादे जिसने पल पल छल किया, साहिबा समझा उसे क्यों एतबार आया ही।
हम्म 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 आए हाय हाय
साहिबा समझा उसे क्यों एतबार आया ही क्यों, अपने दुश्मन को खुशी का राज बतलाया ही क्यों, लाज का पर्दा नजर से हमने सरकाया ही क्यों।
बहुत सुंदर।
बहुत शुक्रिया।
बहुत सुंदर।
अभी लेते हैं एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक। कमर्शियल ब्रेक के बाद फिर मिलते हैं अपने सहयोगी प्रशांत अवस्थी, नलिनी राज मौसम के साथ सतमोला कवियों की चौपाल में। मिलते हैं एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद।
बोली मैं तेरे बच्चे का बाप बनने वाला हूँ, ये देख।
ओ फुद्दू, एक गैस से भरा गुब्बारा अपनी माँ को दिखाइयो।
life में कुछ बातों का पचना बहुत मुश्किल,
और जब हो साथ सतमोला और उसका चटपटा टेस्ट तो हर चीज पचेगी आसानी।
Satmola celebrates the release of Fukrey 3 in theaters near you.
CM साहब, हमारे तीस विधायक अपोजिशन पार्टी में चले गए, अब आप सीएम नहीं रहे।
तो अब नया सीएम कौन बन रहा है? Tell me.
सतमोला खाओ, कुछ भी पचाओ।
तो आइए अंतराल के बाद में एक बार फिर से जुड़ते हैं आपके अपने चहेते कार्यक्रम सतमोला कवियों की चौपाल में। और आज इस चौपाल में एक बार फिर हम ब्रेक के बाद में नई कलम को लेकर के आ चुके हैं। ओज भरी बुलंद आवाज में हमारे बीच में संजू सूर्यम जी पधार रहे हैं। आइए स्वागत करते हैं उनका जोरदार तालियों से।
Sadhna TV के श्रोताओं को मेरा सादर प्रणाम।
जी।
मैं ओज की कविताएं पढ़ता हूं और आज आपसे जुड़ता हूं। एक शहीद ताबूत में बंद होकर के आता है और एक नन्हा सा बेटा उसको किस प्रकार से सल्यूट करता है, वो एक छंद में आपके बीच में पढ़ता हूँ।
हम्म।
वो कहता है कि पापा मेरे पापा तुम, प्यारे मेरे पापा तुम, आपने हमारा सर, आपने हमारा सर गर्व से उठाया है।
स्वागत है। हम्म।
पापा मेरे पापा तुम, प्यारे मेरे पापा तुम, आपने हमारा सर गर्व से उठाया है।
हम्म।
दादी भी न रोई किंतु, दादी भी न रोई और दादा भी न रोए किंतु, माँ तो भारती ने अश्रु खूब छलकाया है।
हम्म। जी।
माँ तो भारती ने अश्रु खूब छलकाया है।
हम्म।
तो मामा ने बताया हमें पापा तेरे क्रांतिवीर, मामा ने बताया हमें पापा तेरे क्रांतिवीर, सैकड़ों आतंकियों को मार के गिराया है।
आहा।
तो शौर्य का सल्यूट पापा आपकी शहादत को, शौर्य का सल्यूट पापा आपकी शहादत को, फौजी वाली ड्रेस बेटा पहन के आया है।
बहुत सुंदर, बहुत बहुत शानदार संजू भाई।
फौजी वाली ड्रेस बेटा पहन के आया है। और एक छंद में तब उसकी पत्नी के सम्मान का पढ़ता हूँ, हिंदुस्तान की नारी का शौर्य पढ़ता हूँ।
हम्म। हम्म।
उसकी पत्नी उसको किस प्रकार से सल्यूट करती है, वो कहती है कि लव you जवान तुम, बड़े हो महान तुम, शौर्य की धरा की तुम शान लेके आए हो, प्यार का प्रमाण तुम, राष्ट्र का निर्माण तुम, राष्ट्र भावना की तुम तान लेके आए हो।
जी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो सदियों के तप से न मिलती है वीरगति, वीरगति पाके नव ज्ञान लेके आए हो।
जी। हम्म।
तो जय हिंद करती हूँ करके सल्यूट तुम्हें, अंजुरी में भरने को प्राण लेके आए हो, अंजुरी में भरने को प्राण लेके आए हो।
हम्म। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
और एक बहन जिसने प्रतिवर्ष भाई की बाजुओं में राखी बांधी है, उसे अपने भाई की शक्ति का एहसास है, तब मैं उसके नाम के एक छंद पढ़ता हूँ। बहन किस प्रकार से उसका सम्मान करती है, वो कहती है कि राखियों के धागे मैंने हर साल बांधे तुझे, जानती हूँ वीर तेरी वज्र सी कलाई है, पीठ पीछे मारने की आदत न तेरी वीर, सामने से सदा तूने मुष्टिका उठाई है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो युद्ध में लगाया होगा एड़ी और चोटी बल, सैकड़ों आतंक से युद्ध में लगाया होगा एड़ी और चोटी बल, दो सौ शत्रु मरने की खबर जो आई है, दो सौ शत्रु मरने की खबर जो आई है, और ताबूत में सोए हुए बलिदानी वीर मेरे, हर हाल गोली तूने सीने पे ही खाई है, हर हाल गोली तूने सीने पे ही खाई है।
हम्म हम्म। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
मैं एक पांच मिनट की कविता पढ़ के अपना काव्य पाठ समाप्त करूंगा।
स्वागत है।
और ये कविता मैं वीर भगत सिंह के नाम पढ़ता हूँ। माँ के सीने पर जब दुश्मन चोट करारी करता है, बार बार धोखे से आकर गोला बारूद धरता है, जिसने माँ का दूध पिया वो दूध खोलने लगता है, उसके अंतर मन में आकर राम बोलने लगता है।
हम्म हम्म। बहुत अच्छे।
उठो धरा के वीर सपूतो, अपना शौर्य दिखाओ तुम, बैरी के घर में घुसकर हाहाकार मचाओ तुम, वो कौन सिकंदर सेल्यूकस जो भारत से टकराएगा।
हाँ हाँ। तेवर अच्छा है। वाह।
देख देख पौरुष का पौरुष उसका मन चकराएगा, खाली हाथों जाना होगा भारत भूमि निराली से, अब कौन विदेशी टकराएगा खप्पर वाली काली।
हम्म। हम्म हम्म। वाह, बहुत सुंदर।
जब जब राम धनुष पर अपनी प्रत्यंचा खींच चढ़ाते हैं, क्या मानव क्या दानव तीनों लोग थर्राते हैं।
हम्म।
जब चक्र सुदर्शन चलता है शिशुपाल न बचने पाता है, जब चक्र सुदर्शन चलता है शिशुपाल न बचने पाता है। जब चूड़ी वाले हाथों में तलवार थाम ली जाती है, झांसी वाली रानी अब चेनम्मा वो कहलाती है। पद्मावती जौहर के किस्से इतिहास सदा दोहराता है, और शेखर वाली गोली से क्या कोई गोरा बच पाता है।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
और भगत सिंह का जुड़ाव जहां से हुआ, मैं कविता को वहां ले जाता हूं जहां से भगत सिंह ने इस क्रांति में हिस्सा लिया।
हम्म जी जी।
मैं वो पंक्तियां पढ़ता हूं कि जलियांवाला कांड हृदय पर चोट करारी छोड़ गया, आजादी के हवन यज्ञ में भगत सिंह को जोड़ गया, प्रतिशोध की एक ज्वाला उनके मन में फूटी थी, नौजवान भारत की सेना अंग्रेजों पे टूटी थी।
हम्म। हम्म। वाह।
बहुत सुंदर।
कच्ची उम्र किंतु लोही मजबूत इरादा साथ लिया, कसम उठाई आजादी की फिर हाथों में हाथ लिया।
हम्म।
उनका ये इरादा परवान चढ़ा, चट्टानी सीना दहक उठा, आजादी के हवन यज्ञ का वो फूल चुनिंदा महक उठा।
हम्म हम्म बहुत सुंदर।
बचपन में बंदूकें बोई, वो फसल काटने वाला था, था क्रांतिकारियों का सपूत, उसका तो यही हवाला था।
हम्म। हम्म।
जब गोली एक निशाने पर भगत सिंह ने छोड़ी थी, सैंडर्स जगह पर ढेर हुआ, अंग्रेजों की चुप्पी तोड़ी थी।
हम्म हम्म।
असेंबली में बम फेंकना ये तो काम निराला था, पूरा भारत जाग उठे, बम्बों का मात्र हवाला था। असेंबली में बम फेंक कर खड़े रहे सीना ताने, भारत माता की आजादी के जय घोष किए वो दीवाने। असेंबली में हथकड़ियों को अपने हाथों पहना था, आजादी के महायज्ञ का ये तो उनका गहना था।
हम्म
आजादी के महायज्ञ का ये तो उनका गहना था। कायर था गोरा पल पल में चाल बदलने वाला था, उनकी काली करतूतों का इतिहास बड़ा ही काला था।
हम्म।
झूठे गवाह सबूतों से जज ने फांसी को बोल दिया, झूठे गवाह सबूतों से जज ने फांसी को बोल दिया, भारत के इस क्रांतिवीर को हल्के फुल्के में तोल दिया।
हम्म।
मैं इसको छोटा करते हुए पढ़ता हूं, समय की बाध्यता है। झूठे गवे झूठे गवाह सबूतों से जज ने फांसी को बोल दिया, भारत के इस क्रांतिवीर को हल्के फुल्के में तोल दिया। जब खबर सुनी थी फांसी की, वे अट्टहास मुस्काए थे, जय जय भारत माता के वे गीत राष्ट्र के गाए थे।
हम्म।
24 मार्च सुनिश्चित था जब फांसी उनको होनी थी, क्रांतिकारियों के सम्मुख सरकार हो गई बौनी थी, क्रांतिकारियों के सम्मुख सरकार हो गई बौनी थे।
बहुत सुंदर।
वैसे व्याकुल आकुल होकर अंग्रेज हुकूमत कांप गई, हिंदू कुश के कोने कोने उठी आवाजें भाप गई।
हम्म।
23 को ही फांसी का षड्यंत्र रचाया गोरों ने, पर्दे के पीछे का काला चेहरा दिखलाया गोरों ने।
हम्म हम्म।
ये फांसी भगत सिंह की थी, ये कड़ी एक आजादी की, ये तप्त तेज सूरज का था, ये भावर जैसे शादी की, ये शंखनाद अंतिम पड़ाव का, ये रुद्र रूप शंकर का था, ये तांडव नृत्य लौकिक था, ये गर्जन एक भयंकर था। ये तांडव नृत्य अलौकिक था, ये गर्जन एक भयंकर था।
बहुत सुंदर। बहुत सुंदर।
फांसी फांसी से पहले तौला तो वजन बढ़ गया भाई का। ये सरदार सिंगनी का बेटा, ये वीर भारती माई का, फांसी के तख्ते पर पहुंचे, ब्रह्मांड समूचा डोल गया।
हम्म
चल पड़ी हवाएं तेज तेज, आकाश सलामी बोल गया। चमकी चपला घन बीच बीच, आंधी तूफान घनघोर चला। बढ़ चला सिपाही स्वर्गलोक, उस कान किसी पर जोर चला। सब देव खड़े थे पुष्प लिए, फूलों की वर्षा होती थी।
हम्म
आ गया स्वर्ग से पुष्पक विमान, वो दिव्यात्म की ज्योति थी। ब्रह्मा की फैली सृष्टि में व्यक्तित्व अलौकिक रचा गया।
बहुत सुंदर बहुत सुंदर बहुत सुंदर
डूबी भारत की नैया को वो फांसी चढ़कर बचा गया।
बहुत सुंदर बहुत सुंदर।
डूबी भारत की नैया को वो फांसी चढ़कर बचा गया। जय हिंद, जय भारत।
बहुत ही शानदार संजू सूर्यम भाई, आपने जो कविता पढ़ी, सिंह की भांति आपने जब गर्जना कर करके अपनी कविता को स्वर दिए, तो आज मैं आमंत्रित करना चाहता हूं एक नवांकुर कवित्री के रूप में कानपुर से आई हुई दीक्षा तिवारी को कि वो आए और आकर के हम सबके बीच में अपनी कविता से।
नमस्कार, मैं दीक्षा। सतमोला कवियों की चौपाल में मुझे अवसर देने के लिए आदरणीय सर श्री प्रवीण आर्या जी का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ।
हम्म।
मुझे इस काव्य मंच पर आमंत्रित करने के लिए उनका धन्यवाद, कोटि कोटि नमन। मेरी गीतिका मानवीय संवेदना से परिपूर्ण मैं अपनी एक गीतिका प्रस्तुत करना चाहती हूँ। इस गीतिका में मैंने जीवन जीने की राह में जिन बिंदुओं पर उतार चढ़ाव का आमना सामना करना पड़ता है, वह लक्ष्य को पाने की ओर जो हमारी कोशिशें होती हैं, मैंने बस शब्दों में पिरोकर अपने उस गीतिका में इसको समाहित किया है।
जी, स्वागत है।
आइए सुनिएगा। चलता जा तू जीवन पथ पर, पथिक तुझे आराम नहीं। चलता जा तू जीवन पथ पर, पथिक तुझे आराम नहीं। जब तक श्वास तू लेता जग में, मनुज तुझे विश्राम नहीं।
वाह, बहुत सुंदर।
जब तक श्वास तू लेता जग में, मनुज तुझे विश्राम नहीं। सुनिएगा। समय बड़ा अनमोल है प्यारे, ये सब तुझे सिखा देगा। समय बड़ा अनमोल है प्यारे, ये सब तुझे सिखा देगा। सीख की राह पे चलते चलते ये सब तुझे सिखा देगा। सीख की राह पे चलते चलते ये सब तुझे सिखा देगा। झूठे मोह जाल में फंस कर, झूठे मोह जाल में फंस कर क्यों इतना इतराता है। झूठे मोह जाल में फंस कर क्यों इतना इतराता है। कच्ची मिट्टी सा ये जीवन पल में घुरता जाता है।
हम्म।
कच्ची मिट्टी सा ये जीवन पल में घुरता जाता है। पैसा रुपया जोड़ता हर दिन करता मेरा मेरा है। पैसा रुपया जोड़ता हर दिन करता मेरा मेरा है।
अंतर मन महसूस करो तुम जो घन घोर अंधेरा है। अंतर मन महसूस करो तुम जो घन घोर अंधेरा है। अंधकार में ना रह बंदे, अंधकार में ना रह बंदे, कुछ पल सारे काम तजो। अंधकार में ना रह बंदे, कुछ सारे काम तजो। मुक्ति पाने की खातिर अब आओ प्रभु का नाम भजो। मुक्ति पाने की खातिर अब आओ प्रभु का नाम भजो, आओ प्रभु का नाम भजो। धन्यवाद।
बहुत सुंदर। और ये गीतिका मैं समझता हूं कि जीवन में जो आओ प्रभु का नाम भजो अंतिम बंद में आपने कहा, शायद हर मनुष्य यही चाहेगा जब वह भारतीय संस्कृति में जब जब जन्म लेगा कि वह प्रभु की शरण में जाए, प्रभु उसने अपनी शरण में ले। देश की एक परंपरा है जो भारतीय संस्कृति की एक परंपरा कहा जाता है कि न यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। तो कहीं ना कहीं बेटियों की, नारियों की बात करने के लिए हम नारी के ही मुखमंडल से अगर सुनेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और इसको वर्णित करने के लिए हमारे बीच में कानपुर से सीमा वर्णिका जी पधारी हुई हैं। आगे स्वागत करते हैं उनका जोरदार तालियों से।
बेटियों पे मेरी रचना प्रस्तुत है।
जी।
नूर माँ का पिता की परी बेटियां, खुशनसीबी हमारी मिली बेटियां।
हम्म हम्म। जी।
नूर माँ का पिता की परी बेटियां, खुशनसीबी हमारी मिली बेटियां।
हम्म हम्म।
रात हो जब अंधेरी उजाला भरी, चांद तारों सरीखी बनी बेटियां।
हम्म हम्म। वाह।
वो कहीं भी रहे इस जहां में भले, साथ दुख में सदा ही खड़ी बेटियां।
हम्म हम्म। रही बेटियां। वाह।
झेलती धूप बारिश सभी मुश्किलें, झेलती धूप बारिश सभी मुश्किलें, लाड़ से प्यार से ये पली बेटियां।
हम्म। हम्म वाह।
नूर माँ का पिता की परी बेटियां।
जी।
और मन पूछता है, ये रिवायत भला क्यों जहां में बनी, सौंप दे दूसरों को पली बेटियां, छोड़ कर माए का बचपना भूल कर, छोड़ कर माए का बचपना भूल कर, फर्ज सारे निभाती भली बेटियां, कीमती जेवरों को न चाहें कभी, हो खुशी हर तरफ चाहती बेटियां, वंश की बेल बेटे लगाए भले, वंश की बेल बेटे लगाए भले, रोपती पालती पोसती बेटियां, घर बसाती कहीं दूर जाकर सभी, दो कुलों को सजाती यही बेटियां, आँख में अश्क आए नहीं भूल से, दे दुआ माँ पिता हो सुखी बेटियां, आज सीमा कहे आरज़ू बस यही, मन्नतों की बने डोर सी बेटियां, नूर माँ का पिता की परी बेटियां, खुशनसीबी हमारी मिली बेटियां।
हम्म। वाह वाह, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बहुत सुंदर। सीमा जी ने बहुत ही शानदार कविता, जब वो स्वयं एक बेटी हैं या स्वयं वो एक बेटी की माँ है, दोनों भावों को उन्होंने अपने अंदर समाहित करने के बाद में बेटियों पर जो कविता पढ़ी, उसमें उन्होंने एक बात कही कि कुलों की रोशनी। तो आइए, कहीं ना कहीं एक आध्यात्म की बात हुई और जो आध्यात्म की बात की गई वह आध्यात्म की बात करती है कि हमें अपने से बड़ों की ओर चलना चाहिए, हमें अपने से अच्छों की ओर चलना चाहिए, उनके आदर्शों और संस्कारों पर चलना चाहिए। तो ऐसे ही बड़े ही संस्कारी और श्री गंगानगर राजस्थान से, जो कि व्यवसाय करने के साथ साथ में ही कलम की धार से लोगों को एक नई दिशा देने का काम करते हैं। आइए बुलाते हैं कहीं हमारे बीच में जो एक कवि हैं शेखर असोपा जी, एक जोरदार तालियों से।
प्रथम गुरु गणेश जी को तिलक चंदन करता हूँ।
हम्म हम्म
द्वितीय माँ सरस्वती के चरणों में वंदन करता हूँ।
जी।
तृतीय मुझे सुनने वाले और देखने वाले सभी का अभिनंदन करता हूँ।
आए हाय, क्या बात है।
बिल्कुल।
तो प्रस्तुत है एक व्यंग रचना, ठीक है, एक संदेश देती हुई, ठीक है।
हम्म हम्म। जी।
मुझे एक दिन सपना आया, खुद को मैंने नेता पाया।
हम्म। हम्म आए है।
मुझे एक दिन सपना आया, खुद को मैंने नेता पाया।
ऐसे चुनाव में। जी।
कुर्सी मुझे पुकार रही थी, श्रीमती जी धाड़े मार रही थी।
हाँ। हाय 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 हाय।
कुर्सी मुझे पुकार रही थी, श्रीमती जी धाड़े मार रही थी।
हाँ।
श्रीमती जी बोली, मत जाओ तुम इसके पास, कर जाओगे मुझे उदास, ओढ़ा देंगे तुमको सफेद, करोगे जो उज्ज्वलता की तपास, जाते जाते दे जाओगे तुम भी मुझको वही लिबास, जाते जाते दे जाओगे तुम भी मुझको वही लिबास।
हाँ। हाँ हाँ। <laughs> बहुत सुंदर। हाँ। हाँ हाँ। तुम भी मुझको वही लिबास।
मैं बोला, प्राण प्रिय मत कर बकवास, लेनी है मुझको शाबाश।
हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
प्राण प्रिय मत कर बकवास, लेनी है मुझको शाबाश, जाने दे तू मुझको प्यारी, कर रही प्रतीक्षा कुर्सी बेचारी।
हम्म। हाय हाय।
जाने दे तू मुझको प्यारी, कर रही प्रतीक्षा कुर्सी बेचारी।
हम्म।
श्रीमती जी बोली, क्यों आपकी मति है मारी, ये नहीं बेचारी है हत्यारी।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्यों आपकी मति है मारी, ये नहीं बेचारी है हत्यारी। लेकिन मैंने एक न मानी, कुर्सी को पाने की ठानी।
हाय हाय।
मैंने किए अथक प्रयास, कुर्सी आ गई मेरे पास।
हम्म। हम्म।
मैंने किए अथक प्रयास, कुर्सी आ गई मेरे पास। प्रतिद्वंदियों को किया हताश, मिल गया सरकारी आवास।
हम्म। हम्म हम्म। वाह।
अब कुर्सी आते ही मैं क्या करता हूँ, मैंने संविधान में संशोधन का आह्वान किया।
जी बताइए। वाह।
मैंने संविधान में संशोधन का आह्वान किया, राष्ट्रपति का जन चुनाव हो ऐसा ऐलान किया।
आहा।
मंत्री और प्रधानमंत्री को भी जनता सीधा चुनेगी, पार्टीबाजी को समाप्त कर एक नया इतिहास बुनेगी।
हम्म। वाह।
इस तरह दल बदल की प्रथा विलुप्त हो जाएगी, तभी तो जनता बेदाग, कर्मठ और स्वच्छ छवि चुन पाएगी।
हम्म। वाह, बहुत सुंदर।
इस तरह दल बदल की प्रथा विलुप्त हो जाएगी, तभी तो जनता बेदाग, कर्मठ और स्वच्छ छवि चुन पाएगी।
हम्म।
मिलने वाली सभी सरकारी सुविधाओं को समाप्त करने का ऐलान किया।
हम्म।
जन सेवा तन मन धन से करो, इस पर केंद्रित सबका ध्यान किया।
बहुत सुंदर।
मिलने वाली सभी सरकारी सुविधाओं को समाप्त करने का ऐलान किया।
हम्म हम्म।
जन सेवा तन मन धन से करो, इस पर केंद्रित सबका ध्यान किया।
हम्म।
क्योंकि हमारा उद्देश्य है देश को विकसित करना, फिर क्यों ढूंढे हम सुविधाओं का झरना।
हम्म। हम्म।
हमारा उद्देश्य है देश को विकसित करना, फिर क्यों ढूंढे हम सुविधाओं का झरना।
हम्म।
नर नारी और न्याय का हम करेंगे सम्मान, माफियों का साथ नहीं है करना।
हम्म। हम्म।
चलेगा देश में फिर से सोने का सिक्का, नहीं लगेगा कभी भी धरना।
हम्म। वाह।
वक्त बड़ा नाजुक है साथियों, वक्त बड़ा नाजुक है साथियों, फिर भी हमें ये काम है करना।
हम्म। हम्म।
अगर किसी ने साथ ना दिया, अगर किसी ने साथ ना दिया तो खबर ले लूंगा उसकी वरना।
हम्म। हम्म।
तालियों की गड़गड़ाहट से सबने मेरा सम्मान किया, मैं अमर रहूं इन नारों से सदन को गुंजायमान किया।
हम्म। हम्म।
तालियों की गड़गड़ाहट से सबने मेरा सम्मान किया, मैं अमर रहूं इन नारों से सदन को गुंजायमान किया। मैं बड़े ही गर्व से घर जा रहा था, सामने से एक वृद्ध सन्यासी आ रहा था।
हम्म। जी।
मैं बड़े ही गर्व से घर जा रहा था, सामने से एक वृद्ध सन्यासी आ रहा था। जब मैंने उन्हें प्रणाम किया, बदले में उन्होंने आशीर्वाद दिया।
हम्म।
सन्यासी बोले, बच्चा इस काया को बहुत है कष्ट दिया, बच्चा इस काया को बहुत है कष्ट दिया, क्यों नहीं आराम किया?
हम्म।
लो आज मैं सदन के नारों को साकार करता हूँ, लो मैं आज सदन के नारों को साकार करता हूँ, अपने इस प्यासे कमंडल को तुम्हारे रक्त से भरता हूँ।
हम्म। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
उनकी तलवार देखते ही मैं भय से डरता हूँ, उनकी तलवार देखते ही मैं भय से डरता हूँ, बचाओ बचाओ चिल्ला चिल्ला कर करता हूँ।
हम्म। हम्म।
सुन इस शोर को, सुन इस शोर को जो फैला चहूं और को, घर में आए मेहमान किसी अनिष्ट की आशंका से भाग गए।
हम्म। हम्म।
घर में आए मेहमान किसी अनिष्ट की आशंका से भाग गए, लेकिन मेरी बदकिस्मती थी कि मेरे बापू जाग गए।
हम्म।
लेकिन मेरी बदकिस्मती थी कि मेरे बापू जाग गए। अब बापू के एक ही थप्पड़ से सपने की सारी श्रृंखला टूट गई।
हम्म।
घरेलू आवास के साथ साथ बेटी भी छूट गई।
हम्म।
अब बापू के एक ही थप्पड़ से सपने की सारी श्रृंखला टूट गई। घरेलू आवास के साथ साथ बेटी भी छूट गई। प्रियवर मित्रों, बहनों और भाइयों, प्रियवर मित्रों, बहनों और भाइयों, आजकल मैं कैनवास पर बने चित्रों में रंग भरता हूँ।
हम्म। हम्म।
कुर्सी तो क्या, कुर्सी की छाया से भी डरता हूँ। कुर्सी तो क्या, कुर्सी की छाया से भी डरता हूँ।
बहुत सुंदर। देखिए सर ने बड़े व्यंग्यात्मक तरीके से जो कविता सुनाई, उस कविता में उन्होंने दो बातें बताई कि जब जब नेता बिगड़ता ही है, जब जब कर्ता बिगड़ते हैं, तो सिर्फ वो दो से डरते हैं, एक बाप और दूसरा संत। दोस्तों अब समय हो चुका है वीडियो सेगमेंट का, और आज वीडियो सेगमेंट में हमारे बीच में फिरोजाबाद से सीमा श्याम सखी एक कहानी को लेकर के आ रही हैं। आइए उनके वीडियो सेगमेंट में ये कहानी सुनते हैं।
मंच पर आसीन सभी विशिष्ट जनों का सम्मान करते हुए मैं अपनी बात को प्रारंभ करती हूँ। आज मैं लेकर आई हूँ रामचरितमानस से माता कैकई और राम का प्रेम भरा संवाद कि माता कैकई अपने पुत्र श्री राम को कितना प्रेम करती हैं। लोगों को समझ नहीं आता उनका प्रेम, कहते हैं कैसा प्रेम, जिस माँ ने अपने पुत्र को चौदह वर्ष के लिए वनवास दे दिया तो वो कैसा प्रेम करती है। यही तो है विचित्र लीला भगवान की कि उनको इस गूढ़ रहस्य को समझने में बहुत परेशानी होती है, वो नहीं समझ पाते। पहले मैं आपको बताती हूँ कि माता कैकई कौन थी। माता कैकई कैकई देश के राजा की पुत्री थी और उनका विवाह अयोध्या के राजा दशरथ से हुआ था। वह राजा दशरथ की तीसरी पटरानी बनी। राजा दशरथ उनसे बहुत प्रेम करते थे। वो बहुत सुंदर थी, साध्वी थी और शौर्य में तो बहुत कुशल थी। जब देवासुर संग्राम हुआ तो वो राजा दशरथ की सारथी बनी। युद्ध में साथ निभाया उनका, दो बार उनके प्राणों की रक्षा भी करी। वो अपने पुत्र भरत से जितना प्रेम करती थी उससे भी कहीं अधिक प्रेम करती थी वो अपने पुत्र राम को, जबकि वो पुत्र थे कौशल्या माता के, लेकिन वो राम को बहुत प्रेम करती थी। उनके अद्भुत प्रेम की आज गाथा मैं आपको सुनाती हूँ। एक बार माता कैकई अपने पुत्र छोटे से बाल राम के लिए, लाला के लिए दूध और भात लेकर आती हैं कटोरी में। जैसे कि सब माताएं अपने छोटे से बच्चे को अपने हाथ से खाना खिलाती हैं ना, ऐसे ही अपने लाला राम के लिए दूध और भात लेकर आती हैं। वो राम के पास बैठकर वहीं उपवन में राम को एक कौर खिलाती हैं दूध भात का। राम पहला कौर खा लेते हैं, फिर दूसरा कौर खिलाती हैं। जैसे ही तीसरा कौर खिलाने के लिए उन्होंने हाथ उठाया, राम ने उनका हाथ पकड़ लिया। बोले, माँ आपने कभी हमसे नहीं पूछा कि हमें क्या चाहिए। ये सुनते ही माता कैकई बोली, पुत्र क्या चाहिए तुम्हें, तुम मांगो तो सही। तुमको मांगने में देर हो सकती है, लेकिन इस माँ को देने में कदाचित एक पल भी ना लगेगा, तुम मांगो तो सही। राम बोले, माँ सोच लो, हो सकता है इसको देने के बाद कोई भी किसी भी युग में अपने संतान का नाम आपके नाम पर ना रखे। माँ ने बोला, मुझे मंजूर है, यदि मेरा राम इससे प्रसन्न है तो मुझे ये भी मंजूर है। राम बोले, माँ हो सकता है कि इसके बाद आपके संसार में अपयश इतना हो जाए कि सब आपको बुरा भला ही कहें। माँ कह गई फिर बोली, पुत्र मुझे ये भी मंजूर है, यदि मेरा पुत्र राम प्रसन्न रहे तो मुझे अपना अपयश भी मंजूर है, तुम मांगो, क्या मांगना चाहते हो। राम फिर बोले, माँ रुको, हो सकता है मैं आपसे जो मांगूं उसके बाद आपको वैधव्य का जीवन जीना पड़े। ऐसा सुनते ही कैकई माँ एकदम चुप हो गई, एकदम शांत हो गई। कौन भारतीय स्त्री ये सुनना चाहेगी और ऐसा सुनकर शांत रह पाएगी कि उसका पति ना रहे? लेकिन माता कैकई थी वो, उनके क्या उनके चरित्र को हम गान कर सकते हैं। वो माता कैकई थी ये कुछ पल शांत रही, फिर बोली, पुत्र मुझे मंजूर है, अगर मेरे नाम को अपयश मिले, कोई मेरा नाम अपनी संतान के नाम पर ना रखे, अगर विधाता ने यही लिखा है मेरे भाग्य में कि मुझे वैधव्य का जीवन जीना पड़े तो मुझे पुत्र वो भी मंजूर है। राम कहते हैं, माँ सुनो, एक वक्त ऐसा आएगा, एक समय ऐसा आएगा जब मैं विवाह करके आऊँगा अयोध्या, तब मुझे पिताश्री राज्य दे रहे होंगे, उस समय आप मेरे लिए चौदह वर्ष का वनवास मांगना। बस इतना सुनना था कि माता कैकई के हाथ से वो दूध भात की कटोरी गिर पड़ी और बेहोश हो गई। निढाल पड़ी रही कुछ देर के लिए। बड़ी देर में उनको होश आया है। वो बोलती है, पुत्र कोई अपनी संतान का नाम मेरे नाम पर ना रखे, मुझे मंजूर है। कोई मेरा अपयश ही करे सारे संसार में, चारों युगों में मेरा अपयश हो, मुझे मंजूर है। अगर विधाता ने मेरे नाम के लिए वैधव्य का सोचा है तो वो भी मुझे मंजूर है। पुत्र मैं वो भी झेल लूँगी अपने जीवन में, लेकिन मैं अपने प्रिय पुत्र, जो जान से प्यारा पुत्र है, मैं उसको वन में कैसे भेज सकती हूँ। राम कहते हैं, माँ वन में जो ऋषि रहते हैं वो तपस्या कर रहे हैं मेरे प्रतीक्षा की कि मैं राम आएंगे और हमारी रक्षा करेंगे। वहाँ राक्षसों ने आतंक फैला रखा है। माँ अगर मैं नहीं गया तो उनके मांस सूख रहे हैं, वो चले जाएंगे। माता सबरी भी वन में मेरी प्रतीक्षा कर रही हैं, कब से बाट जो रही हैं, तो मुझे उनके लिए, उनसे मिलने के लिए, उनको दर्शन देने के लिए जाना ही पड़ेगा। माता कह गई, अब कुछ ना कह पाई। बोली, पुत्र जैसी तेरी इच्छा। बस उस दिन के बाद से माता कैकई राम से दूर दूर रहने लगी, दूरी बनाने लगी। क्यों? क्योंकि उनको लगा कि जब ये समय आएगा तो मैं कैसे इस पल को संभालूंगी, अपने आप को कैसे अपने पुत्र को, अपने बेटे को जाते हुए देखूंगी। एक माँ जो सारा अपयश लेने को तैयार है, एक माँ जो वैधव्य जीने को तैयार है, एक माँ जिसको ये भी मंजूर है कि कोई अपनी संतान का नाम कैकई ना रखे, वो अपने पुत्र को जाते हुए कैसे देख पाएगी। इसलिए उन्होंने अब राम से दूर दूर रहना शुरू कर दिया। उनके पास कम जाती थी, उनसे दूरी बना के रखती थी, दूर से देखती रहती थी अपने पुत्र राम को। ऐसा अपार प्रेम, इतना सुंदर चरित्र राम का और कैकई माता का इतना प्रेम भरा चरित्र जो हमें यह शिक्षा देता है कि त्याग ही सब कुछ है। कैकई माँ ने अपना सर्वस्व त्याग दिया राम की इच्छा की पूर्ति के लिए। जब राम को वनवास मिलता है तो वो अपने पिता से कहते हैं, पिताजी मैं बहुत प्रसन्न हूँ क्योंकि आपने मुझे अयोध्या का ही नहीं सारे वन का राजा बना दिया, क्योंकि ये तो मेरी ही इच्छा से हो रहा है, इसमें आप माता को दोष मत दो। राम जी का चरित्र, कैकई जी का संवाद जो ध्यान से सुनता है उसके जीवन में सारी कटुताएं जो आज के समाज में परिवार टूट रहे हैं, एक दूसरे के प्रति कटुता बढ़ती जा रही है, वो सब दूर हो जाता है, आपसी प्रेम बढ़ता है। तभी कहते हैं नित्य हमें अपने जीवन में रामायण का पाठ करना ही चाहिए, क्योंकि रामायण हमारे जीवन में हमको सतमार्ग पर लेके जाती है, हमारे मन की बुराइयों को दूर करती है, हमें एक रहने की शिक्षा देती है। बहुत ही प्यारे चरित्र हैं। तभी कहते हैं रामायण सुर तर की छाया, दुख भय दूर निकट जो आया, दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज्य काहू नहीं व्यापा। दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज्य काहू नहीं व्यापा। जय हो सत्य सनातन धर्म की।
और अब मैं जिनको प्रस्तुत करना चाहता हूं, प्रस्तुत किया, वो इस कार्यक्रम के पुरोधा है, संवर्धन करता है, उनका नाम होता है श्री अनिल कुमार मित्तल। सतमोला ग्रुप के आप चेयरमैन हैं और सतमोला कवियों की चौपाल, सतमोला कवियों की चौपाल एक दूसरे के पूरक बनते हुए एक ब्रांड बन चुका है, बहुत बड़ा ब्रांड बन चुका है, उसका नाम होता है सतमोला कवियों की चौपाल। उसके pattern, chief pattern Shri Anil Mittal ji, आपकी हमें ब्लेसिंग चाहिए, जा जोरदार तालियों के साथ हम उनका स्वागत करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल मित्तल, चेयरमैन सतमोला ग्रुप। मैं जैसे आप सब लोग जानते हैं कि 2004 के अंदर मैंने सतमोला कवियों की चौपाल आरंभ करा परवीन आर्य जी के साथ मिलके। तो हमारा उद्देश्य दोस्तों यही था कि जो आज ये काव्य पाठ है, जो ये ये बुद्धिजीवी वर्ग जो ये सुंदर काव्य पाठ हम लोग करते हैं, तो वो धीरे धीरे आज के ज़माने में लुप्त ना होता जाए। जो आज मॉडर्नाइजेशन चल रहा है, जितना टीवी पे हम और भी चीज़ें बढ़ती जा रही हैं, तो ये ना हो कि हमारी पुरानी जो ये एक sanskar थे, पुरानी सभ्यता थी, कविता पाठ था, वो धीरे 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 ये लुप्त होता जा रहा था। तो इसीलिए हम दोनों ने मिलकर 2004 के अंदर सतमोला की कवियों की चौपाल आरंभ करी, जिसके अंदर हम ऐसा प्लेटफॉर्म देते रहे हैं जिसके अंदर नए से नए कवि जो भी कवि काव्य पाठ उसमें करना चाहे उसका स्वागत करते हैं हम लोग, उन्हें मौका देते हैं नए नए कवियों को। और आप लोगों से यही निवेदन है कि जो भी चाहे आप पहली बार काव्य पाठ करते हैं तो आप सब सतमोला कवियों की चौपाल के प्लेटफॉर्म पर आएँ, आप लोगों का स्वागत है। उसके अंदर आप अपनी मौलिक कविताओं को सुनाएं, उनके अंदर जो भी कमी होगी तो हमारे पुराने जो एक्सपीरियंस कवि हैं वो उनको सुधारेंगे और आपको और इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे।
आपसे निवेदन है कि सतमोला कवियों की चौपाल में आएँ और अपना काव्य पाठ करें।
सतमोला कवियों की चौपाल में अभी तक आपने सतमोला कवियों की चौपाल में देश के वरिष्ठ लब्ध प्रतिष्ठित कवियों को सुना, संदीप मारवा जी को आपने सुना, आपने हमारे अनिल मित्तल जी को सुना। यदि आप भी सतमोला कवियों की चौपाल में अपना काव्य पाठ करना चाहते हैं, आप नवांकुर हैं और आपको अभी तक कोई सही प्लेटफॉर्म नहीं मिला है, तो यदि आपने गलती से भी ये टीवी कार्यक्रम देख लिया है तो आप सही जगह पहुँचे हैं। टीवी स्क्रॉल पे चल रहा number nine seven one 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 eight two one eight three पे आप हमसे व्हाट्सअप कीजिए, आप हमें टेक्स्ट मैसेज कीजिए, आप हमें फ़ोन कीजिए। ये हमारी लाइन 24 घंटे खुली रहती है, इस पे आप हमें कर सकते हैं। और सतमोला कवि की चौपाल केवल नवांकुरों को मौका ही नहीं देता, शुभ अवसर ही नहीं देता, विश्वसनीय प्लेटफॉर्म है। देखिए, लोग तो कहेंगे, लोगों का काम है कहना, हम समालोचना आलोचना से घबराते नहीं हैं, लेकिन कुछ लोग दुष्प्रचार करना चाहते हैं, करें। लेकिन वाकई में ये गाना <clears throat> किशोर कुमार का जो गाया हुआ है, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। ये 20 वर्ष की चली हुई अन, अनवरत यात्रा आगे भी चलती रहेगी, अनवरत चलती रहेगी, केवल एक परस्पर विश्वास के लिए। तो आइए आप हमारे कार्यक्रम के साथ जुड़िए। सतमोला कवि चौपाल में nine seven triple one eight two one eight three. मिलते हैं अगले रविवार कुछ नई शख्सियत के साथ सतमोला कवियों की चौपाल में। नमस्कार।
बोली मैं तेरे बच्चे का बाप बनने वाला हूँ, ये देख।
ओ फुद्दू, ये गैस से भरा गुब्बारा अपनी माँ को दिखाइयो।
life में कुछ बातों का पचना बहुत मुश्किल।
और जब हो साथ सतमोला और उसका चटपटा टेस्ट तो हर चीज पचेगी आसानी।
Satmola celebrates the release of Fukrey 3 in theatres near you.